फाइनली जैसा कि आप लोगों को पता है, लास्ट चार पाँच दिन से लगातार हम लोग हमारे चैनल पर S C S T certificate से रिलेटेड जो एक इशू चल रहा था, इसके लिए एक एनटीए को हम लोगों ने आपकी तरफ से कॉल भी किया था, प्लस मेल भी उनको डाला हुआ था। तो आई थिंक प्लस आप लोगों ने भी बट ऑब्वियस एनटीए से लगातार कॉन्टैक्ट में रहे हैं, तो उन सभी एफर्ट्स को देखते हुए एनटीए ने बहुत ही अप्रिशिएटिंग स्टेप लिया है। और एनटीए की ऑफिशियल वेबसाइट पर एक नोटिफिकेशन आप देख सकते हैं बच्चों, clarification regarding the SC ST certificate for NEET 2023। तो एनटीए ने ऑफिशियली अब ये बात अनाउंस कर दी है। ये देखिए, there is a public notice dated fourteenth March and subject is clarification regarding the SC ST certificate for NEET 2023। और इसमें क्या लिखा है? Uh, with respect to information bulletin, it is clarified that no cutoff date for SC ST certificate has been stipulated. और ये भी क्लियरली बोला है, नो कट ऑफ डेट का मतलब आप समझ गए ना कि अब एस सी एस टी के लिए ऐसा कोई लिमिटेशन नहीं है कि आपका जो डेट ऑफ इशू है वो फर्स्ट अप्रैल 2022 या उसके बाद का हो, कोई भी डेट का ये सर्टिफिकेट बना हुआ हो, इट इज़ वैलिड, ठीक है। बट येस, ध्यान रखना ये बात सिर्फ S C S T certificate के लिए ही लिखी है, क्योंकि हम आपको पहले से बताते आ रहे हैं कि जनरल ई डब्ल्यू एस या ओ बी सी एन सी एल, उन दोनों में हमेशा नया सर्टिफिकेट ही वैलिड होता है। फिर भी I know बहुत सारे स्टूडेंट्स ने आ, वो दोनों में भी पुराने सर्टिफिकेट्स अपलोड कर दिए हैं और उनको ये टेंशन है कि मैम अब हमारे पास ऑप्शन आएगा या नहीं। तो इसीलिए सेफ साइड ये है कि आप नो डाउट उनमें ये बाउंडेशन तो रहेगा ही कि उनके लिए न्यू सर्टिफिकेट होना बहुत ज़रूरी है। मैं आपको लॉजिकल रीज़न बता चुकी हूँ, उन इनकम में भी चेंज होता रहता है और ओ बी सी एन सी एल की लिस्ट भी मॉडिफाई होती रहती है। बट येस, आप उन सर्टिफिकेट्स को अगर पुरानी डेट का अपलोड कर चुके हैं ना, तो आप एनटीए को मेल सेंड करके रखो। अगर ज़्यादा गलतियां इस तरह की बच्चों ने की होगी तो ज़रूर एनटीए इसके लिए करेक्शन विंडो ओपन करेगा, जिसमें आप या तो अपना नया सर्टिफिकेट अपलोड कर देना अगर तब तक बन जाए तो, या सेल्फ डिक्लेरेशन फॉर्म लगा देना। बट येस, SC ST में इट इज़ कंफर्म्ड कि आपको अपना पुराना सर्टिफिकेट ही अब भी अपलोड कर सकते हैं, नो प्रॉब्लम एट ऑल, ठीक है। एंड इन्होंने क्लियरली मेंशन कर दिया है कि जो हमारा क्लॉज 6.2.3 था, ये देखो अगर मैं आपको दिखाऊं इन्फॉर्मेशन बुकलेट में, तो इसमें भी ये बात लिखी हुई थी कि आपका S C S T certificate जो है ये कब का होना चाहिए, ऑन और आफ्टर फर्स्ट अप्रैल 2022। तो वो इन्होंने कहा है कि now it has been updated. और जो अपेंडिक्स आप लोगों को दिया था ना सेल्फ डिक्लेरेशन का या S C S T certificate का, उसके लिए भी इन्होंने कह दिया है no such cut off date is applicable. Very very good step for you. तो आप आराम से तसल्ली से जो भी स्टूडेंट्स हैं वो अपना पुराना सर्टिफिकेट अपलोड करें, नए बनवाने की बिल्कुल भी नीड नहीं होगी आप लोगों को। जैसे इस इशू में टीम Competishun आपके साथ रही, आपको पूरा सपोर्ट किया, आपकी तरफ से हर पॉसिबल कोशिश हमने की कि एनटीए जल्द ही ऑफिशियल नोटिफिकेशन रिलीज करे। तो अब आप लोग इस टेंशन से पूरी तरह फ्री हो चुके हैं एंड अब आप लोग अपने नीट का रिवीजन बहुत आराम से कर सकते हैं। तो मैं ये भी बता दूं कि हमारे चैनल पर नीट के पूरे कॉन्टेंट की, क्वालिटी कॉन्टेंट की playlist अवेलेबल है चैप्टर वाइज हर सब्जेक्ट की, फिजिक्स, chemistry, बायोलॉजी, उन्हें आप ज़रूर से रेफर करें। अगर आप एग्जाम्पलर से प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो NCERT EXEMPLAR के डिटेल्ड सोल्यूशन भी चैनल पर अवेलेबल हैं। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारा telegram Channel भी ज़रूर से ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है।
और भी बहुत सारी चीज़ें जैसे कि quick revision series, quick shorts, there are so many things available on the channel, उन्हें भी ज़रूर विजिट करें and just stay tuned with the channel. Good luck.